प्यारे साथियों, पिछले दो वीडियो में हमने चिन्हों का विस्तार से अध्ययन किया। आप लोगों का बहुत अच्छा स्नेह मिला उस वीडियो में, आपने काफ़ी पसंद किया। आज मैं उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए Number System को आपके सामने लेके आ रहा हूँ, क्योंकि क्योंकि जो Basic Mathematics है वो हर एग्ज़ाम में आज के इस दौर पे पूछा जा रहा है। इससे काफ़ी क्वेश्चन कंपटीशन एग्ज़ाम में आ रहे हैं, चाहे आपके छोटे-छोटे वनडे एग्ज़ाम हो या बड़े एग्ज़ाम हो, उन एग्ज़ामों में ऐसे क्वेश्चन हमारे बेस में बेसिक जो मैथमेटिक्स है उससे पूछी जा रही है। तो उसके लिए बेस जब तक क्लियर नहीं होता है तब तक हम उन क्वेश्चनों को ईजिली नहीं बना सकते हैं। होने में तो काफ़ी शॉर्ट ट्रिक है मैथमेटिक्स में जो यूज होती हैं, बट मेरा एक प्रयास है कि आप लोगों को पहले एक ग्रास रूट लेवल से यानी ग्राउंड लेवल से उसको अच्छे से मैथमेटिक्स समझा जाए। उसके बाद यदि हम इसमें शॉर्ट ट्रिक यूज भी करेंगे तो बड़े आसानी से शॉर्ट ट्रिक समझ में आ जाएँगे। नहीं तो मैं ये भी कर सकता था आपके लिए शॉर्ट ट्रिक लेके आ, आ करके आपको आसानी से मैथमेटिक्स समझाने का कोशिश करता, लेकिन हो नहीं सकता था, क्योंकि कहीं ना कहीं जब तक हम उसका बेस क्लियर नहीं होगा नहीं समझ पाएँगे। तो आपसे एक निवेदन है कि आप वीडियो को पूरी देखनी है, बीच में स्किप भी नहीं करना है। आधी देखने के बाद आप छोड़ देंगे तो मैथ्स आपको ढंग से क्लियर समझ में नहीं आएगी। मुझे विश्वास है कि आप लोग इस बात को समझ चुके होंगे कि वीडियो की कितनी बड़ी महत्वता है। यदि मेरी वीडियो भी आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़रूर इसको subscribe कीजिए और लाइक share ज़रूर कीजिए। और एक चीज़ की बहुत नितांत आवश्यकता है कि आपके महत्वपूर्ण सुझाव अभी भी एक भी वीडियो में देखने को नहीं मिल रहे हैं। हाँ, व्यूअर्स ज़रूर बढ़ रहे हैं, लेकिन आपके जो कमेंट्स हैं वो नदारत हैं। कृपया इस बात को मद्देनज़र रखते हुए आप अपना स्नेह प्यार या जो मेरे जो आप सुझाव देना चाहते हैं वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। चलो शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो को। संख्या पद्धति, जो अंक हैं, जो नंबर्स हैं, उन्हें हम किस तरीके से डिनोट करते हैं। देखिए, शून्य एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, zero one two three four five six seven eight and nine को अंक कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? अंक कहते हैं। जो भारतीय पद्धति है या इंटरनेशनल जो सिस्टम है, इन दोनों में आज के समय दौर पे देवनागरी लिपि तो उतनी प्रचलित नहीं है, लेकिन जो रोमन लिपि है या जो अंतर्राष्ट्रीय अंक प्रणाली है उसका ज़्यादा प्रचलन है।
तो उनमें भी शून्य से लेके नौ तक, ज़ीरो से लेके नाइन तक नंबर को ही अंक कहते हैं। उसके बाद आगे के नंबरों के लिए यही रिपीट होते हैं। हमारी संख्या पद्धति तथा दाशमलिक प्रणाली, जो दाशमिक प्रणाली है, इन्हीं दस संकेतों का प्रयोग करते हैं। जितने भी अंकों की प्रणाली है उसके लिए इन दस जो संकेत हैं अंकों के, इन्हीं का प्रयोग किया जाता है। अंकगणित में सभी संख्याएं इन्हीं अंकों से बनती हैं। तो अंक कितने हैं टोटल? शून्य से लेके नौ तक, जीरो से नाइन तक। अब इन अंकों में इनका जो हम वर्गीकरण है, इनका जो क्लासिफिकेशन है, उसको समझते हैं। इन्हीं अंकों में प्राकृतिक संख्याएं किन्हें कहते हैं। गिनती की संख्या को प्राकृतिक संख्या कहते हैं, अर्थात जिन वस्तुओं, जिन संख्याओं का प्रयोग प्रायः हम वस्तुओं को गिनने के लिए करते हैं। आप अपने घर पे ही देख लीजिए, कोई भी वस्तु को आपको गिनना है या कोई हिसाब लगाना है तो आप क्या करते हैं, गिनती गिनते ना। हमारे पास इतने आम हैं, इतने फ्रूट्स हैं, या जो भी आप लगाते हैं, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, वन से काउंट करते हैं, one two three four five. या विद्यालय के दौर में आप यदि बड़े हो चुके हैं, जिसने पास आउट कर लिया है, या छोटे बच्चे हैं, आप सबको एक चीज़ पता है, आप लोगों की जो क्लास में अटेंडेंस लगती है roll number one two three zero से कभी नहीं लगेगी, तो इनको गिनने के लिए भी वन से प्रयोग किया जाता है। तो one two three four five six, ये ये जो प्रणाली है, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। यानी गिनने के लिए जो संख्याएं प्रारंभ रूप में यूज होती हैं वो प्राकृतिक संख्या कहलाती हैं। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या एक और सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या ज्ञात करना संभव नहीं है। जो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है वो है एक, यानी one, smallest natural number, English में इसको बोला जाता है नेचुरल नंबर, प्राकृतिक संख्याएं। तो सबसे छोटी है वो वन है, और सबसे बड़ी ज्ञात करना संभव इसलिए नहीं है कि इनकी कोई लिमिट नहीं है। अगर हम दस हज़ार लास्ट माने तो दस हज़ार एक भी है, उससे आगे दस हज़ार दो भी है। अगला आता है पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या के संख्यांक में शून्य को शामिल कर दें तो जो नया परिवार मिल रहा है संख्या रेखा का, सॉरी संख्या का, वो पूर्ण संख्या कहलाती है। इनका जो ग्रुप है शून्य एक दो तीन चार पाँच छः, जीरो से लेके six seven eight nine dot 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 और भी हैं। सबसे छोटी जो पूर्ण संख्या है वो है शून्य, जीरो, और सबसे बड़ी संख्या यहाँ भी ज्ञात करना असंभव है, यानी संभव नहीं है। इनकी भी कोई लिमिट नहीं होती है। जैसे आसमान में तारों की कोई लिमिट नहीं होती, आप गिनने कभी बैठ जाए चांदनी रात में, आप गिनते गिनते आपको नींद आ जाएगी, लेकिन तारे ख़त्म नहीं होंगे।
अगला है सम संख्या। कई बार हम सुनते हैं सम संख्याएं, विषम संख्या, आप सुन भी रहे होंगे। अभी जैसे लॉकडाउन लगा है, दिल्ली में दुकानें ऑर्डर इवन प्रोसेस में खुल रही हैं। ऑड इवन यानी सम को बोलते हैं इवन और विषम को बोलते हैं ऑड। सम और विषम क्या है आज हम इसको जानना है। देखिए, वैसी प्राकृतिक संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाए सम संख्या कहलाती हैं। जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, सोलह, अठारह, डॉट डॉट और भी हैं। यानी ऐसे नंबर्स जो टू से कम्प्लीटली डिविजिबल होते हैं इवन नंबर कहलाते हैं। टू फोर सिक्स एट यानी टू के टेबल में जो आ रही हैं वो टू से डिविजिबल होती है, वही इवन नंबर कहलाती हैं। तो सम संख्याओं के इकाई के स्थान पर इनकी एक पहचान है, जो सम संख्या की इकाई के स्थान पर शून्य, दो, चार, छः और आठ आते हैं। इनके जो इकाई का स्थान है हमेशा ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पर दिखाई दे रहा है दसवीं की इकाई में शून्य, बारह की इकाई में दो, छः, सोलह की इकाई में छः, अठारह का आठ और चौदह होता तो चार। तो ये विशेष पहचान है सम संख्याओं में कि यूनिट प्लेस पर zero, two, four, six, eight होते हैं। और एक इससे पहले एक छोटी स्मॉल वीडियो मैंने बनाई थी, शॉर्ट वीडियो, उसमें मैंने ये बताया था कि आपको दो से विभाज्यता का नियम, यदि आप लोगों ने वीडियो देखी होगी तो ये उसी से रिलेटेड भी है। दो से विभाज्यता वो होते हैं जो संख्याओं की इकाई में zero, two, four, six, eight आते हैं, वो टू से डिविजिबल होते हैं, दो से विभाज्य होते हैं। अगला आता है विषम संख्या। विषम संख्या सीधी बात है, जो सम नहीं होंगी वो विषम होंगी, यानी सम संख्या को छोड़ करके विषम संख्या ही होंगी। जो हमारी गिनतियाँ होती हैं उनमें सम को छोड़ के बाकी संख्याएं सब बची हुई विषम होती हैं। लेकिन इसकी परिभाषा क्या होगी? वैसी प्राकृतिक संख्या जो दो से पूरी तरह विभाजित न हो, यानी ऐसे नंबर्स, नेचुरल नंबर जो टू से कम्प्लीटली डिविजिबल न हो, ऐसे नंबर कहलाते हैं विषम संख्या यानी ऑड नंबर। तो ऑड इवन आपके समझ में आ गया होगा। ऑड इवन काफ़ी हमारे देश में प्रचलित रहा। दिल्ली में ऑड इवन फार्मूला बहुत पहले पॉल्यूशन रोकने के लिए भी चला, यानी जिन गाड़ियों के नंबर ऑड होंगे वो एक दिन चलेंगे, जिन गाड़ियों के नंबर इवन होंगे वो एक दिन चलेंगे। ये भी उसके साथ साथ अभी लॉकडाउन में फिर से ऑड इवन का वहाँ पर प्रस्ताव रखा है कि दुकानें ऑड इवन क्रम में खुलेंगी। तो ये थी, थी ऑड और इवन, यानी दो से विभाजित नहीं होंगी वो ऑड कहलाएंगी। One, three, five, seven, nine, eleven, thirteen and fifteen ऐसी विषम संख्याएं इनके स्थान पर, इकाई के स्थान पर इनकी पहचान क्या है? एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ऐसी संख्याओं को बोलते हैं इवन ऑड नंबर यानी विषम संख्याएं।
तो आज की वीडियो में हमने इन नंबरों के बारे में जाना। तो ये बेस मैथ्स बेसिक जो मैथमेटिक्स है, इसकी इसी कड़ी में हम अगले नंबरों को और समझेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप इन वीडियो को खूब पढ़िए, खूब देखिए इनको, और अपने साथियों को, अपने परिवार के जो पढ़ने वाले बच्चे हैं या अन्य आपके जो परिचित हैं, उन तक इन वीडियो को पहुंचाइए, share कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.